ओम सिरीगनी सायनम दूस्तू एस्ट्रू समधन यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 सितंबर सुक्रवार के रासी फल के बारे में कीह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-क चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपक रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों ति इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तों इस समय आप निवेस का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेस कर पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभावना दिखाई दे रही हैं यदि आप नौकरी बदनना चाहें तो उसमें भी आ आपको आज सपलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों साथी साथ आज आपको आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत साहित करेंगी आपको अपने कारेशित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का समय आर्थिक द्रश्टिकोंड से आप के लिए बहुती अच्छा समय है क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तो साती सात आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों क साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छेतर से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेतर में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे परिणामों की प्राप्ती होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों द्वारा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आ आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती द्वारा अपने माईके का पक्ष लेने के का आप दोनों के बीच अनबन हो सकती हैं इसलिए आज आप किरोध पर नियंतन एम वानी पर सैयम रखें अन्यत्था विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में इसलिए दोस्तों तैयार हो जाईए और संभावनाओं को सच में तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय हैं इसलिए आप जम कर पसीना बाहें अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परेशानी हो सकती हैं इसके लिए आप को अपने परिवार के किसी अनुभव व्यक्ति से सला लेने की आवशकता पड़ सकती हैं जिहां दोस्तों कई बातों को लेकर आप आज चिंतित हो सकते हैं जिससे सारारिक तथा मांसिक रूप से आज आप ऐस्वस्त का अनुभव कर सकते हैं परिवार के सदस्यों के साथ आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवश्चक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समय लें और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकालें और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त दनों को जुटाएं परिवारिक जीवन में आज चिंताओं के वरद्दी हो सकती हैं लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तों बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों आपके प आख कान खुले रखने की जो एविवाईत हैं तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रियतम से आज आप अपने दिल की बात शाज़ा कर सकते हैं दोस्तों प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनुकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सानभूती आज हो सकती है तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शानती, सदबाव, रोमांस आदी का आज समावेस होगा दोस्तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं जब का वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे छेत्र में आज वातावरन आपके अनुकूल रहेगा और शेय करिमियों का आज आपको भरपूर शेयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कारे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने करियर और विजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपनी सफलता के आज जंडेगार देंगे या दोस्तो आरतिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अफसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जहां दोस्तो भार की कंपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना हैं साती सात विध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज कुछ नई योजनाय बनाएंगी जिन में उनको अवस्चे ही सफल तप्राप्त होगी नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं दोस्तो बात करते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी स्वास्थ में कुछ हद तक सुधार आएगा यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दौरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिसानियां कुछ हद तक कम हो सकती हैं दोस्तो साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश वपाय क्या है दोस्तो आज आप इस शनान आदी से निर्वत्र होने के बाद दो रोटी ओपर खीर रखकर मा लक्षमी का इसमरन करते हुए गाए को खिल मालक्षमी के अशिरवाद से अवश्य ही पूर्ण होंगी और आपके शबी कार रहें बहुत यासानी से बनते चलिएगे दोस्तों मालक्षमी का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स वोक्स में जैमा लक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को करना ना भूलें धन्यवाद